दुनिया के सबसे बड़े टैक्स सुधार goods and services tax को लागू किया जाना भारत में, इसे एक साल पूरा हो चुका है। अपनी कई, अपने कई वादों में ये खरा नहीं उतरा है। कई वादों, कुछ वादों में कुछ हमें अच्छाइयाँ देखने को मिल भी रही है, लेकिन सबसे बड़ा एक फैक्टर रहा पिछले एक साल के दौरान कि goods and services tax यानी जीएसटी लागू होने के बाद आम आदमी को क्या फ़ायदा पहुंचेगा, क्या चीज़ें उसके लिए महँगी होंगी। सबसे बड़ा सवाल ये था, क्या महँगाई दस्तक देगी या चीज़ें सस्ती होंगी। इन इस पहलू पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं इंडिया टुडे के संपादक अंशुमान तिवारी जी। आइए उनसे बात। सर, जीएसटी एक साल के दौरान उसने कंज्यूमर को क्या दिया? वादों पे अपने खरा उतरा जीएसटी कंज्यूमर के लिए?
देखिए कंज्यूमर्स के लिए बहुत ख़राब सौदा नहीं रहा, आ, दो वजह से नहीं रहा। एक तो ये कि जब जीएसटी बन रहा था राहुल, तभी ये चर्चा शुरू हो गई थी कि जीएसटी की टैक्स रेट अगर बहुत ज़्यादा होगी तो महंगाई बढ़ेगी, और वो लंबी चर्चा जीएसटी के टैक्स रेट तय करने के दौरान पिछले साल यही समय था मई जून का, जब इस बात की चर्चा चल रही थी कि टैक्स रेट क्या होगा। सरकार महंगाई को लेकर काफ़ी सतर्क थी, टैक्सेशन का महंगाई में एक बड़ा हिस्सा होता है, इसलिए जीएसटी के ढांचे को इस तरह बनाने की कोशिश की गई कि ज़रूरी खपत की जो चीज़ें हैं उन पर टैक्स रेट कम रहे। हालाँकि टैक्स महंगाई बढ़ी, उनकी कीमतें भी बढ़ी, पर ओवरऑल जो इन्फ्लेशन थी भारत की वो पिछले पिछले एक साल में काफ़ी कम रही। उसमें एक बड़ा बड़ी भूमिका तेल की कीमतों की थी, तेल की कीमतें कम थीं, मानसून पिछले साल बेहतर रहा। तो जीएसटी का जो इन्फ्लेशनरी इम्पैक्ट था या जीएसटी का जो महंगाई बढ़ाने वाला वाला इम्पैक्ट था, उसे बाकी जो बड़े फैक्टर महंगाई को कंट्रोल करने वाली जो बड़ी चीज चीज़ें हैं उनके नियंत्रण के कारण उसका उस असर को एब्जॉर्ब कर लिया गया। ऐसा नहीं कि जीएसटी के आने से टैक्स रेट नहीं बढ़े, कई सारे कंज्यूमर प्रोडक्ट्स के के रेट बढ़े, कई सारे खाद्य उत्पादों के पर टैक्स का रेट बढ़ा, लेकिन वो महंगाई हमें नज़र नहीं आई। तो अगर आप कुल मिलाकर उपभोक्ताओं के नज़रिए से देखें तो पिछले एक साल में जीएसटी महंगाई बढ़ाने वाला साबित नहीं हुआ। लेकिन इसका दूसरा पहलू ये है कि उपभोक्ताओं को इसके साथ एक पारदर्शी का व्यवहार के लिए प्रेरित किया जाना था, उन्हें इस बात के लिए प्रेरित किया जाना था कि वो बिल लेना शुरू करें, वो प्रॉपर टैक्स पे करना शुरू करें, लेकिन वैसा नहीं हो पाया क्योंकि पूरे के पूरे जीएसटी के सिस्टम में कई सारी खामियां थीं, जीएसटी का नेटवर्क ठीक ढंग से काम नहीं कर रहा था। तो शुरुआत के पहले एक महीने डेढ़ महीने में बिल से पेमेंट करने और अपने जीएसटी पेमेंट को लेकर आगे आने और ट्विटर और फेसबुक और सोशल मीडिया पर दिखाने कि मैंने जीएसटी पे किया है, ये पूरा जो पूरा जो उत्साह था, ये जो पूरा एंथुजियाज्म था, ये जो यूफोरिया था, ये एक महीने डेढ़ महीने बाद ख़त्म हो गया। और कंज्यूमर्स और ट्रेडर के बीच का या कंज्यूमर और इंडस्ट्री के बीच का जो इंटरेक्शन था था वो पुराने पुराने तौर तरीकों पर लौट गया, जहां बिल नहीं दिया जा रहा है, जहां कैश में पेमेंट हो रहा है, जहां आधा सामान जीएसटी पर पे करके दिया जा रहा है, आधा सामान जीएसटी पे करके नहीं दिया जा रहा है। और शायद इसकी एक बड़ी वजह, महंगाई कम होने की एक सबसे बड़ी वजह शायद यह थी कि जीएसटी अपनी उस पूरी पूरी चेतना में, पूरी भावना में और उस पूरे तरीके से लागू ही नहीं हो पाया जिससे कि उसके टैक्स का इम्पैक्ट आपके कंजम्पशन पर आता। तो अगर आगे चलकर जीएसटी उस पूरे तरीके से लागू होता है और पूरा का पूरा टैक्स जितना लगाया गया है वो अगर कंज्यूमर के खाते में जाता है तो शायद हमें महंगाई बढ़ती दिखाई देगी। तो इस तरह से अगर आप देखें कि जो जीएसटी का डिरेलमेंट है या जो जीएसटी का का लंगड़ा लूला सा क्रियान्वयन है, उसने शुरुआत में महंगाई को कम रखने में हमारी मदद की है।
महंगाई, और वही एक वजह भी रहा होगा कि जीएसटी महंगाई एकाएक एक झटके से इम्पैक्ट न डाले, इसलिए जी इतना जीएसटी में बदलाव किया गया। और बहुत सरकारें भी बहुत, सरकार भी बहुत इस मामले में कॉशस रही होगी कि क्या कहते हैं जीएसटी जो भी लॉन्च होने जा रहा है वो कहीं एक झटके में महंगाई ना बढ़ा दे, क्योंकि आपके यहाँ बहुत बड़ा सेक्टर कारोबार का ऐसा है जो अभी भी अनरेगुलेटेड और अनऑथराइज्ड उसमें है। इसके साथ साथ बीते एक साल से पेट्रोल डीजल जहां जीएसटी जब लागू किया गया था तो उस समय पेट्रोल डीजल की कीमतें, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्रूड ऑयल की कीमतें अपने निचले स्तर पर थी, लेकिन अब साल कंप्लीट होने को है तो वो एक क्वेश्चन सरकार की तरफ से गायब हो गया। अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में फिर क्रूड ऑयल भाग रहा है, पेट्रोल डीजल की कीमतें बीते एक महीने दो महीने से बढ़ना शुरू हो गई हैं और सरकारें थोड़ा परेशान है कि आगे आने वाले दिन क्रूड के लिए अच्छे नहीं हैं तो देश में पेट्रोल डीजल, तो ये बात चल रही है कि पेट्रोल डीजल को वापस जीएसटी में ले आया जाए, तो क्या पेट्रोल डीजल को जीएसटी में लाने पर वाकई कोई कुछ राहत मिलती है कंज्यूमर को?
देखिए, जीएसटी के सुधार का जो अगला चरण था, अगर जैसा जीएसटी हम चाहते थे वैसा जीएसटी आता, वैसा जीएसटी इंप्लीमेंट हुआ होता तो शायद सरकार इसके दायरे में दो बड़ी चीज़ों को लाने की कोशिश करती। एक पेट्रोल डीजल और फ्यूल्स थे, दूसरा रियल एस्टेट था। रियल एस्टेट पर हम आगे कभी बात करेंगे। पेट्रोल डीजल को इसके दायरे में लाने की बात कर इसलिए की जा रही थी ताकि पेट्रोल डीजल पर जो अलग अलग तरीके की टैक्स दरें हैं पूरे देश में, कि कोई राज्य तीस परसेंट टैक्स लगाता है, कोई अट्ठाईस परसेंट, कोई अठारह परसेंट, कोई उनतीस परसेंट, ये एक, एक समान पेट्रोल डीजल की दर पे टैक्सेशन की दर हो जाए हो जाएगी, ये सोचा गया था। लेकिन जीएसटी के डिरेलमेंट ने, जीएसटी के सही ढंग से क्रियान्वयन न होने के कारण जीएसटी का जो अगला अगले चरण के सुधार थे वो जहाँ के तहाँ थम गए, क्योंकि जो बुनियादी जीएसटी था वही पटरी से उतर गया, उसी में इतनी सारी खामियां थीं कि उसे उसे पहले ठीक करना ज़रूरी हो गया। पिछले एक साल से सरकार सिर्फ इसके बुरे असर कम करने की कोशिश में लगी है। जीएसटी का जो दुष्प्रभाव अर्थव्यवस्था पर पड़ रहा है उसे उसे नियंत्रित करने की कोशिश में लगी है। इसके अगले दूसरे तीसरे चौथे चरण के सुधारों की तो बात अलग है। पेट्रोल डीजल को अब जीएसटी के दायरे में लाना तत्काल मुश्किल है, क्योंकि जीएसटी के के क्रियान्वयन से जैसा हमने चर्चा की कि राज्यों और केंद्र सरकारों के राजस्व को बहुत गहरी चोट लगी है, उनका revenue गिरा है। इस समय उनके revenue का जो मुख्य सोर्स है वो पेट्रोल और डीजल है। पेट्रोल डीजल को जीएसटी में दायरे में लाने का मतलब होगा कि आपको जीएसटी को उनकी एक बेंचमार्क टैक्स रेट तय करनी पड़ेगी, पहली चीज़। तो बेंचमार्क टैक्स रेट क्या होगी, क्योंकि मैक्सिमम 30 और 32 परसेंट तक का टैक्स पेट्रोल पर लगता है और कम से कम 26 से 28 परसेंट तक का वैट डीजल पर लगता है। अगर इन दोनों को जीएसटी के सबसे ऊँचे वाले दर के स्तर में लाया जाएगा तो 28 परसेंट के आसपास आ जाएँगे। 28 परसेंट के आसपास लाने का मतलब है कि राज्य सरकारों को revenue में बहुत बड़ा नुकसान। क्या केंद्र सरकार राज्य सरकारों को जो सवाल इस जीएसटी को पेट्रोल डीजल के दायरे में लाने से उठते हैं कि क्या केंद्र सरकार राज्य सरकारों को पेट्रोल डीजल को जीएसटी में लाने के बाद होने वाले नुकसान की भरपाई करेगी? अभी तो वो इस स्थिति में नहीं है कि जो मौजूदा जीएसटी उसका नुकसान भर सके। पहला सवाल। दूसरा सवाल है कि जीएसटी एक ऐसा सिस्टम है जिसमें आप लागत पर जो टैक्स पे करते हैं उसे आप जब अपने फाइनल प्रोडक्ट पर टैक्स चुकाते हैं तो वापस ले लेते हैं, जिसको आप इनपुट टैक्स क्रेडिट कहते हैं। क्या petrol diesel input tax credit system का पार्ट होगा? क्योंकि वो भी एक तरीके की लागत है। अगर आप ट्रांसपोर्टर हैं और आप ट्रक चला रहे हैं तो उसमें जो पेट्रोल और डीजल डाल रहे हैं वो आपकी लागत है और उस पर आप टैक्स पे कर रहे हैं। जीएसटी के सिद्धांत, आदर्श सिद्धांत के के अनुसार जो भी लागत हमारी है और उस पर हम जो भी टैक्स पे कर रहे हैं उसे अपने फाइनल प्रोडक्ट में जोड़ते हैं और वहाँ से रिफंड लेते हैं। तो अभी यही तय करना मुश्किल है कि अगर सरकार ने इतने पेट्रोल डीजल पर दिया जाने वाला सारा टैक्स रिफंड करना शुरू कर दिया तो revenue की क्या हालत होगी होगी। तो अभी तो ना तो मौका है, ना ना तैयारी है, ना व्यवस्था है, ना उत्साह है कि जीएसटी के दायरे में पेट्रोल डीजल को लाया जा सके। ये कॉम्प्लिकेटेड एक डिफ़िकल्ट चैलेंज है और मुझे लगता है कि इतनी जल्दी हो नहीं पाएगा जब तक जीएसटी का tax collection कम से कम उस स्तर तक नहीं पहुँच जाता है जो जुलाई 2017 से पहले था एक, और उसके बाद उसके ऊपर कम से कम 14 से 15 परसेंट की बायंसी या 14 से 15 परसेंट की बढ़ोतरी नहीं आ जाती, तब तक कोई भी केंद्र सरकार और कोई भी राज्य सरकार अपनी इस सोने की मुर्गी को, जो पेट्रोल डीजल एटीएफ है, इस सोने की मुर्गी को जीएसटी के की दुकान में हलाल नहीं होने देगी, क्योंकि उसके बाद ही ये स्थिति स्पष्ट हो पाएगी कि सरकार के revenue का ढांचा क्या है।
तो और फिलहाल केंद्र सरकार ये फैसला कर चुकी है अभी कि अब एक जुलाई को बड़े ज़ोर शोर से पूरे देश भर में जीएसटी दिवस के तौर पर मनाया जाएगा। है ये केंद्र सरकार की कमाई का, टैक्सेशन का एक तरीका जीएसटी दिवस पे के तौर पे इसे मनाना, क्योंकि हम जहाँ तक हमें ध्यान है इससे बड़ा अगर कोई आर्थिक पिछला आप रिफॉर्म देखते हैं तो 91 का लिबरलाइजेशन है, उसके बाद भी हम कोई ऐसा दिवस के तौर पे जीएसटी दिवस मनाने का कि सफल जीएसटी की सफलता का गुणगान किया जाना।
देखिए, ये ये उत्सव प्रिय सरकार है, ये हर चीज़ का उत्सव मनाना चाहती है, लेकिन जीएसटी मुझे लगता है कि उत्सव मनाने के बजाय सरकार को वापस पलट कर यह देखना चाहिए कि इतना बड़ा रिफॉर्म, मैं नहीं मानता हूँ कि 91 के रिफॉर्म की तुलना जैसा रिफॉर्म था, 91 के बाद बहुत सारे रिफॉर्म हुए, जीएसटी एक इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चरल रिफॉर्म था। पलटकर सरकार को देश को जवाब देना चाहिए उन सवालों का कि इतना बड़ा सुधार इतनी हेस्टिली, इतने ख़राब ढंग से, इतने ख़राब नेटवर्क पर, इतनी ख़राब तैयारी से लागू क्यों किया गया। उत्साह में आप उत्सव मना लीजिए, पर पिछले एक साल में जीएसटी लागू होने के बाद किसी भी एक स्तर स्थिति में, किसी भी एक पैमाने पर जीएसटी से वो उम्मीदें पूरी नहीं हुई हैं जिस जैसी उम्मीदें एक जुलाई की अर्धरात्रि को संसद में प्रस्तुत की गई थी, जब इसे कहा गया था कि ये देश की दूसरी आज़ादी है।
तो आपने जाना कैसे जीएसटी अपने तमाम वादों में को पूरा अभी फ़िलहाल एक साल रहते नहीं कर पाई। हालाँकि महँगाई के मुद्दे पर जहाँ सीधे आम आदमी जुड़ता है उसे थोड़ी राहत रही है एक साल के दिनों में, लेकिन उसकी भी अभी आने वाले दिनों में गारंटी नहीं है, क्योंकि जो जीएसटी की कमजोरियाँ हैं उसको दूर किया जाएगा तो महँगाई किस करवट बैठती है ये आने वाला समय ही बताएगा। अंशुमान तिवारी जी का बहुत बहुत शुक्रिया। हमें इसके आगे भी हम आपको जीएसटी और जीएसटी से जुड़े और विषयों पर बात करते रहेंगे।